नमस्कार दोस्तों, मैं Dr. Pranjali आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। दोस्तों, अगर आपको भी अपच की परेशानी बहुत ज़्यादा रहती है, आपका खाना सही से पचता नहीं है, भूख नहीं लगती है, खाना खाने के बाद पेट में मरोड़ या पेट में भारीपन, उल्टी जैसी लगना या खाना बार बार मुंह में पलट के आना, ये सारी परेशानी अगर आपको रहती है तो दोस्तों ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है। आज मैं आपको दोस्तों ऐसे एक ड्रिंक्स बताऊंगी या ऐसी आप चाय समझ ले बताऊंगी जिसका प्रयोग इन तमाम परेशानियों में बहुत ही अच्छा करता है और अगर आप इसको 15 से 20 दिन या एक महीने पी लेते हैं तो आपकी ये अपच की परेशानी पूरी तरह से ठीक हो जाएगी। तो ये वीडियो दोस्तों आपके लिए बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है, आप इसको अंत तक ज़रूर देखें और मेरे साथ बने रहें दोस्तों। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों अब आप सभी मेरे साथ मेरी वेबसाइट Dr Pranjali dot com पे जुड़ सकते हैं, जहां आपको मेडिसिन एवं मेरे अपॉइंटमेंट संबंधित सारी इन्फॉर्मेशन मिलेंगी। आपको मेरे आगे जितने ब्लॉग्स आएंगे होम्योपैथी या हेल्थ रिलेटेड, उन सब की नोटिफिकेशंस मिलती रहेंगी। और अगर आप सभी मेरे साथ मेरी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म जैसे कि Facebook, Instagram, Twitter, इन सब पे जुड़ना चाहते हैं तो उनके लिंक भी आपको मिल जाएंगे। तो एक बार आप सभी मेरी साइट को विजिट ज़रूर करें। चलिए बात करते हैं दोस्तों इनडाइजेशन के बारे में। दोस्तों इनडाइजेशन आज की दिनचर्या में, आज के कंडीशन में समझ लें बहुत ज़्यादा कॉमन हो गया है, क्योंकि जो हमारा लाइफस्टाइल है, जो हमारे आ, सोने जागने की प्रक्रिया है, बहुत लेट नाइट तक हम काम करते हैं, सुबह जल्दी उठना होता है तो बहुत कम नींद मिलती है, खाना जो अवेलेबल है वही खा लिया, बस पेट भरने के लिए खा रहे हैं, नींद प्रॉपर नहीं रख रहे हैं, इन सब की वजह से धीरे धीरे करके हमारा जो इंडाइजेशन है बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाता है। पेट फूलना दोस्तों, खाना खाने के बाद बहुत ज़्यादा गैस बनना, खट्टी डकार आना, बदहजमी होना, पेट सही से साफ ना होना, एसिड बहुत ज़्यादा बनना, ये तमाम जो लक्षण हैं ये इंडाइजेशन को शो करते हैं। मीन्स आपका शरीर प्रॉपर तरीके से आपके खाने को नहीं डाइजेस्ट कर रहा है। इसके लिए जो मैं आज आपको होम रेमेडी बताने वाली हूँ, ये जो चार पेय बताऊंगी दोस्तों, चार ड्रिंक बताऊंगी, इनमें से जो आपके घर पे अवेलेबल है वो आप प्रयोग कर सकते हैं। साथ ही साथ आप चाहें तो एक दिन वो ले, दूसरे दिन दूसरी वाली चाय ले सकते हैं, बहुत ईजिली आप उसको बना सकते हैं। और दोस्तों ये आपके डाइजेशन को तो इम्प्रूव करेगा ही, साथ ही साथ ही अगर माइल्ड लीवर डिसफंक्शनिंग होगी या आपकी आंत बहुत अच्छे से कार्य नहीं कर रही होगी, उन सबको भी ये हेल्दी बनाने में मदद करेगा। तो चलिए जान लेते हैं कौन सी है वो पेय। सबसे पहले हम बात करेंगे दोस्तों पुदीने की चाय। पुदीना जी दोस्तों, जिसको मिंट बोलते हैं, उसकी चाय हमें बनानी है। कैसे बनानी है, बहुत आसान है। दो कप आप पानी ले लीजिए, एक पैन में आप दो कप पानी डालें, मिंट की सात से आठ या दस पत्तियां ले लें, आजकल इजीली बहुत मिल जाती है, बारह महीने मिल जाती हैं। उस पत्ती को अच्छे से धो के आप उस पैन में डाल दें और उसको अच्छे से बॉईल करें। तब तक बॉईल करें दोस्तों जब तक वो एक दो कप चाय जो है खौल कर एक कप ना बन जाए। आप उसको ढक के पका सकते हैं तो पूरे अच्छे से इसकी जो स्टीम है उसमें से एक्सट्रैक्ट्स निकाल लेगी पुदीने का और पूरा एक्सट्रैक्ट आपके पानी में मिल जाएगा। जब अच्छे से श्रिंक होकर आप समझ लें जब एक कप चाय बचती हो उसमें आपको एक चम्मच शहद डालना है और आपको पीना है। आप चाहें तो दिन में दो बार पी सकते हैं, नहीं तो एक बार तो ज़रूर पिएं। खाली पेट बिल्कुल नहीं पीना है दोस्तों, इसको आपको हमेशा अपने भोजन से पहले पीना है, लगभग आधी घंटे पहले। चाहे आप लंच से पहले पी सकते हैं या फिर आप डिनर से पहले पी सकते हैं। रात्रि के भोजन या दिन के भोजन से आधी घंटे पहले पीना है। दोस्तों जो पुदीना होता है उसमें स्पेशली एक एंटासिड जैसी प्रॉपर्टी होती है। एंटासिड जैसे आपने देखा होगा पुदीने की गोलियां आती है, ये हमारे शरीर में जो एसिड बनता है उसको कम करने में मदद करता है। जो अपच की परेशानी होती है उसमें बहुत लाभप्रद है और आपके digestion को इम्प्रूव करने में मदद करता है। दूसरा पेय है दोस्तों, इसमें आपको प्रयोग करना है ज़ीरा, ज़ीरा और लौंग। दोस्तों ये दोनों बहुत ही अच्छा काम करते हैं। ज़ीरा स्पेशली दोस्तों अगर आपके आंत में या आपके स्टमक में कहीं हल्की सूजन हो उसको ठीक करने में बहुत ज़्यादा मददगार है। साथ में ये डाइजेस्टिव सिस्टम को अच्छा करने में मददगार होता है। लौंग जो होती है दोस्तों वो भी एक एंटासिड जैसे काम करती, मतलब अगर आपको बहुत एसिडिटी हो रही है, खाना बार बार मुंह में पलट के आ रहा है, सीने में जलन लग रही है, उस केस में दोस्तों लौंग बहुत ज़्यादा फायदेमंद होती है। तो इसके लिए आपको क्या करना है, सेम दो कप पानी लेना है, उसमें आपको आधा चम्मच ज़ीरा डालना है और चार से पाँच लौंग डालनी है और इसको भी ढक के आप अच्छे से पका लें। तब तक पकाएं जब तक पानी एक कप नहीं बच जाए, उसको छान लें और उसमें एक चम्मच शहद डाल के खाने से तीस मिनट पहले आप इसका प्रयोग करें। तीसरा जो पेय है दोस्तों वो है सौंफ का चाय। सौंफ भी आपने सुना होगा दोस्तों, बहुत अच्छी काम करती है digestion के लिए, साथ ही साथ एसिड के लिए जो टेंडेंसी होती है बॉडी में पेट के फूलने और एसिडिटी में, इन सब में ये बहुत अच्छी काम करती है। साथ ही दोस्तों इसमें एक एंटी स्पैज्मेटिक इफेक्ट होता है, मतलब ये एंटी स्पाज्मेटिक मतलब अगर आपको खाना खाने के बाद पेट में एक मरोड़ जैसे उठती है, पेट में दर्द सा होता है, तो सौंफ की चाय बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है आपके लिए। ये आपके digestion को इम्प्रूव करता है, पेट फूलना, बदहजमी, खाना सही से ना पचना, इन सब पे बहुत अच्छे से काम करती है। इसमें भी आपको लेना है एक चम्मच, आप जो टीस्पून होता है एक सौंफ ले लें। सेम आपको दो कप पानी में बॉयल करना है, ढक के पकाएं, जब वो पक के आधी हो जाए या एक कप हो जाए उसमें एक चम्मच शहद डाल के आपको तीस मिनट पहले पीना है।
फोर्थ है दोस्तों, जो बहुत ही ज़्यादा इवन बहुत सारी कंट्रीज़ में यूज़ किया जाता है, वो है कद्दू की चाय। जी, सुनने में थोड़ा सा आपको अनयूजुअल सा लगेगा, बट दोस्तों कद्दू बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होता है। बहुत जगह पे इसके सूप बना के सर्व किए जाते हैं क्योंकि इसमें बहुत रिच अमाउंट में फाइबर होता है दोस्तों। तो ये ना सिर्फ कॉन्स्टिपेशन प्रॉब्लम में काम करता है, ये डायरिया के केस में भी बहुत अच्छा काम करता है। साथ ही ये आपके डाइजेशन को इन्हांस करने में, आप में जो अपच की परेशानी बहुत लंबे समय से चली आ रही है उसमें, इन सब में ये बहुत ही ज़्यादा लाभप्रद है। इसको आपको कैसे बनाना है दोस्तों, आपको लगभग एक, एक फुल स्लाइस आप समझ लें, अ, कद्दू की लेनी है, या आप मोटा-मोटा मान लें हंड्रेड ग्राम्स आप कद्दू का ले लें और आप इसको दो कप पानी में बॉईल करिए और जब वो, अ, श्रिंक होके या आप कम होके, अ, एक कप रह जाता है तो आप इसमें एक चम्मच शहद डाल के पिएं। दोस्तों ये आपको वेट मैनेजमेंट में भी मदद करेगा क्योंकि जो कद्दू होता है इसमें बहुत रिच फाइबर होता है और स्टार्च एकदम नहीं होता, स्टार्च आपके शरीर में ये बिल्कुल नहीं जाने देता, तो वेट को भी अच्छा रखने में ये मददगार है, तो इसको आप ज़रूर प्रयोग करें। और इन चारों में से दोस्तों आप जो भी आपके लिए सूटेबल हो, क्योंकि मुझे लगता है सौंफ, लौंग, अ, और ज़ीरा, ये सारी चीज़ें तो सभी के घर में मोस्टली मिल जाती हैं, तो इनमें से जो आपके लिए सूटेबल हो आप उसका प्रयोग कर सकते हैं। और चाहें तो आप, अ, सारे ही जो, जो चाय हैं उनका प्रयोग कर सकते हैं, या इनमें से कोई एक जो आपको ईजिली अवेलेबल है उनका प्रयोग आप कर सकते हैं। कम से कम पंद्रह बीस दिन, एक महीने तक आप पिएं, आप खुद अपने अंदर बहुत ज़्यादा चेंजेस देखेंगे कि आपके जो डाइजेशन है पहले से बहुत ज़्यादा बेहतर हो गया है, एसिडिटी जो होती थी वो कम हो गई है, पेट अच्छे से साफ़ हो रहा है, जो पेट फूलने जैसी टेंडेंसी थी वो सारी चीज़ें कम हो गई हैं। तो दोस्तों आशा करती हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो पसंद आया है तो इसको लाइक ज़रूर करें, शेयर करें ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स, फैमिली मेम्बर्स, रिलेटिव्स के साथ। और अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया है, चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें दोस्तों। मिलती हूँ इसी तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के साथ, तब तक के लिए thank you so much, stay safe and healthy.